हेलो, गुड यूनिंग दोस्तों, 25 दिसंबा 2018 की डेली प्रिलिम्स MCQ सीरीज में आपका स्वागत हैं चलते हैं आज के कुछ क्यूशन की सरफ, इससे पहले कल के जो क्यूशन से उनके आंशुर देखते हैं यह बेसिकली आइडनिफार किया गया थे, गल्फ ओफ कच्छ में, तो इसका आंशुर भी होता है नेक्स्ट जो क्यूशन था, वो था कि लॉइन टेल मकाव के बारे में, कि उसका नेच्रल हेविडेटर वो इंडिया में कहां पे है तो कल हमने इसका गलत आंशुर क्याता है, आप दिहांग दिबांग बायस पर जाओ, यह नहीं इसका राइट आंशुर हो है, नीलगीरी बायस पर जाओ, तो sorry for that, और आप इसका आंशुर को correct हो, कर लेना अब हम देखते हैं, आज के हमारे questions के तरफ, आज का जो पहला question है, वो आया है, eldobra, कच्छो की परजाती के बारे में, तो हमें बताना है statement दियाँगे कि कौन सा, सही है, पहला statement दियाँगे है, कि सेलेस के निस्थानी का या इंडेमी का तो यह पहला statement है, दूसरा statement यह दिया तो देखो हम बात करें हैं आप फेर्ड स्टेट्मेंट है वो गलत है क्यों क्योंकि यह आयूसीन की उन्रेबल लिस्ट में सामिल है ना की लुफ्सप्राइल लिस्ट में तो इसलिए थेर्ड को अगर हम इल्मिनेट करेंगे तो हमारे पास ऑप्शन बज़े का ए यानि फेस् इसके साथ इस सेकंड जो question है वह गोल्डन लंगोर के बारे में 2 स्टेटमेंट दिये गये हैं हमें correct option को जूज हो करना है पहले स्टेटमेंट यह दिया गया है कि हिमालन रिजन में इंडेमिक है तो निदेमिक का मतलब हमने काफी बार डिसकस किया है कि वो परजाती जो पर पहला पानी लेक वो कौन से स्टेट में है पहला उप्सन है हिमाचल प्रदेश दूसरा मेगाले तीसरा मनीपूर और चोथा तृपूरा तो अभी बारा पानी लेक न्यूज में थी और यहां पर मेगाले से बारा पानी लेक है वो मेगाले में हैं नेक्स्स जो क्यूसरन है वो है Western गाट के बारे में क्यूसरन ही है कि नीमन लिकीла माबधंडों में से जो तीन माबधंड हमें आइडनिफाई करने जिनकी जैसे जो ही Western गाट है वो और सिके साथ ही स्रिलंका और इंडो वैनमार वाला जो बायो डावस्टी का एरिया है उसको म में तीन जो कारण है वो बताने हैं, पहला option आपके साम में दिया गया है species richness, मतलब जो वहाँ पर काफी ज़्यादा पर जाती हैं, वो पाये जाती हैं, second statement में ये दिया गया है कि vegetation density, मतलब वहाँ पर उत्सरजन गनत्तु है, third statement दिया गया है कि इंडिया में या वहाँ पर समस्थानिक मतलब आपे इंडिया में किस पर सी ज़्यादा पाये जाती है, fourth option आपके सामने है, यहाँ पे कि जाती है वनस्पती का महत्तु है जादा है, और पांच वह option आपके सामने है कि खत्रे की धारना मतलब आपके जो thread perception है उसके बारे में, और चठाय statement यह दिया गया है कि गरम और आदर प्रिस्थितियों में वनस्पतियों जाजिवों के अनुकुल महुल होना, तो हमें यहाँ पर identify करना है कि कौन से तीन जर्जन है, इसके साथ ही endemic species, मतलब वहाँ पर local species ज़्यादा पहे जाती है, जो कि other word में नहीं पहे ज़्यादी हो, और एक होता है thread perception, मतलब वहाँ पर खत्रे species को ज़्यादा हो, इन तीन रिजन के आधार पर biodiversity or sport को decide हो क्या गया था, तो यह तीनों रिजन हमें पता होना चीए, ताकि हम question को correct हो कर सकेंगे, अब हम चलते हैं next question पर, next question है, वो है कि recently मानों की जो activities ना, इन से हमारे environment में carbon dioxide का oxygen बढ़ा है, बट उसके बावजूद भी जो lower environment है, हम बोलते हैं कि lower atmosphere है, उसमें carbon dioxide ये मातरा कम रही है, ऐसा क्या है, तो तीन रिजन दिये गए हमें सही कथन को चूज़ करना की कौन से ऐसे रिजन है, जिनकी वज़ए से lower environment पर, lower atmosphere में carbon dioxide का oxygen ज़्यादा होने के बावजूद भी कम रहा है, पहला statement option आपके सामने दिया गया है, कि outer जो stratosphere है, उसमें आराम से carbon dioxide है, वो भार चली गी, दूसरा statement ये दिया गया है, कि mass आगर है, उनके अंदर जो पाद्व है, वो basically photosynthesis में यूज़ कर लेते हैं, मलब पेड़ पोद एपना बोचन ब्राने में carbon dioxide का यूज़ कर लेते हैं, third option दिया गया है, कि धुरूव में जो बरफ है, उसके जो चोटिया है, आइसकेप हैं, वो basically हवा को या carbon dioxide को ब्लोग कर लेती हैं, देखो पहला statement साब साब गलत है, ये बात कर रहा है, इस state और इस पेर का, कि वो out space में चली जाती है, ये statement बिलकुल गलत है, second or third step में बिलकुल सही है, देखो आप ऐसे देखिए, ये तो होगी हमारी earth, इस पे ये हमारा है, ये मालोग की हाँ पे हम लोग रह रह रहे हैं, पेड़ बोदे पजू अगया है, ये होगी हमारी पहली लिए, इसके बाद दूसरी ऐसे ले रहे हैं, वो आपको पता है कि प बिलकुल सही है, पहला यहां पे गलता है, तो इसका option हो जागा है, यहां पर C, नेक्स्ट जो क्यूशन है, वो है कि आपके सामने तीन ओप्सन दिये गए हैं, आपको बताना है कि जो ये organism है, इनका यूज कहां पर हो सकता है, पहला option दिया गया है, बेक्टीरिया, दूसरा फंगी और तीसरा दिया गया है, फ्लोरिंग प्लांट्स, क्यूशन यह पूचा गया है कि इन तीनों में से, जो ये तीनों organism आपके सामने दिये गए हैं, इनमें किसका यूज हो बायो प्रेश्टिसाइड के तोर पे यूज कहाजा सकता हैं, क्यूशन यह पूचा गया है क इनमें से कौन सी केटेगर हैं प्रोटेक्शन की अंडिया में, जहां पर लोकल लोग है, वो पेटपो देव अगरा को यह पर लोकल जो बायो मास है, उसको प्रोट्रिक से कंजर्प्शन है उसका नहीं कर सकते हैं, मतलब यह पूचा गया है, कि बायो स्परिजव, नेसल प नेसल पार्क में कम्प्लीटली लोकल लोग होते हैं, उनको बहाँ पे बायो मास्क को क्लेक्ट करने के लिए मनाई होती है, क्योग वो काफी सेंसिटिव होते हैं, तो इसका उप्षन यहां पे भी होगा। नेक्ट दो दोनों क्युषन हैं, वो आपके लिए होमग हैं, पहला क्युषन आपके सामने है, कि निमल लेकित में कौन सा पाणिनी द्वारा लिखा गए हैं, पहला है आरियबर, दूसरा मनुष्मर्ती, तीसरा अस्टा ध्याई, और चोथा है ननो अफ्थीस, तो आपको ब यहाद आवा था, तो वो आपको यहाँ पर स्लेक्ट हो करने हैं, यह थी आज गी हमारी डिस्कुशन, तो फिलाल की डिस्कुशन में इतना ही है, तो थेंक्यू, थेंक्यू एर मच्ट फोर डिस्कुशन.